मैं इस काम को करना तो चाहता हूं लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है मैं स्टार्ट तो करना चाहता हूं लेकिन मेरे पास पैसे नहीं मैं करतो लूँ लेकिन मेरे पास पैसे नहीं ऐसा सवाल आपके पास आता है objection handling साथ आप different different company में होंगे तो आपको different different amount की जुरत होगी लेगिन मैं आपको बताने वाला हूं कि इस question को कैसे handle करना है इस objection को कैसे handle करना है और बताने वाला हूं कि इसका solution क्या है तो मेरा नाम जी चेक वरती है binary season के अंतक आज इसके बारे में खुलासा करने वाले तो सबसे पहले आपको क्या करना है एप 3 formula का इस्तमाल करना है feel-fail-found का इस्तमाल करना है सबसे पहले आपको बोलना है बिल्कुल आप सही कह रहे हैं मुझे भी ऐसी लगता था लेकिन जम मै पैसा चला सर कि देखिए पैसा किसी के पास होते नहीं यदि आप सोचिए कि मैं सेरुप खान के पास बिजनस प्लान को लेके जाओं और बोलूं कि आप इसको कर लिए तो बोले यार बहुत यह हलका प्लान है कोई थोड़ा सा रिचस्ट करोड़ दो करोड़ पचास करोड कि आने वाले समय आपके पास पैसी की कमी न रहें तो देखिए आपको करना क्या है कि देखिए सर आपके पास पैसी की कमी है मतलब पैसी कमी है तभी तो आप बोले पैसा नहीं है आप सोचके देखिए कि यदि आपके घर में भगवान न करे कोई बिमार हो डॉक्टर ने बोला कि 50,000 रुपए लगेंगे इसके operation के लिए तो आप क्या बोलेंगे कि मर जाने दो जाने दो नहीं आप बिल्कुल ये बोलेंगे कि operation करो जिंदगी बचानी है तो आप कहीं न कहीं से पैसे का arrangement करेंगे तो आप वहाँ पर देख लिजे आप कर लिए पैसे का arrangement तो इसी तरीके जिस तरीके से जिंदगी को बचाने के लिए आपने पैसे का arrangement किया उसी तरीके से जिब जिंदगी को बनाने के लिए क्या हम पैसे का arrangement नहीं कर से और इसमें लग कितना रहा है सर पैस जितना समान लिया उसका पैसा देना सिंपल जो आप मार्केड में करते थे यहां पर करना है तो आपने जितना समान लिया उतना पैसा दीजिए बिजनस स्टार्ट और आपने किसी को इसके बारे में सेयर करना है तो आप उनसे पैसे जो खरी देंगे वो लोग आप उनसे पैस चालू कर सकते हैं जिसमें आपको बिना पूंजी का ब्यापार ये खड़ा कर सकते हैं ये इतनी बड़ी पावर रखता है तो पैसा किसी के पास होता नहीं है सर पैसे का अरेंजमेंट करना पड़ता है आप भी अरेंज करिए और लाइफ में आगे बढ़ने के लिए प्रोसे सवाल हो सकते हैं और लिख के बताई कि अगला वीडियो कौन सा बनाया जाए तो थैंकी सो मच आज के लिए इतना ही मिलते अगले सेशन में आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंकी सो मच